हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन आप देख सकते हो दोस्तों बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, 4 से 5 वीडियोस। तो सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, हर एक वीडियो को अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी किया था कमेंट सेक्शन में कि सर Rakesh Jhunjhunwala जी से रिलेटेड एक वीडियो बनाइए, क्योंकि यहाँ पे बताया जा रहा है Rakesh Jhunjhunwala जी ने बहुत सारे चेंजेस अपने पोर्टफोलियो में यहाँ पे किए हैं। सो चेंजेस के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे हम लोग ऐसे स्टॉक्स की बात यहाँ पे करने वाले हैं जहाँ पे RJ ने, अ, कुछ स्टॉक्स अपने यहाँ पे बेचे हैं। सो डेफिनेटली जैसे मैंने आप लोगों को बहुत बार कहा है कि एक एज अ बिगनर बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जो बड़े इन्वेस्टर रहते हैं उन्हीं के पोर्टफोलियो को कॉपी करने की कोशिश करते हैं। एंड बाद में जब बड़े इन्वेस्टर इस तरीके का कोई डिसीजन लेते हैं, अपनी होल्डिंग अगर कम कर लेते हैं या फिर पूरा स्टेक ही बेच देते हैं, फिर रिटेल इन्वेस्टर में बहुत ज़्यादा डाउट क्रिएट हो जाता है, अभी हम लोग कंटिन्यू करें या ना करें, क्योंकि आप लोगों को पता है ये जो डेटा है बड़े इन्वेस्टर का वो हम लोग को क्वार्टरली अपडेट होते हुए देखने को मिल जाता है, राइट। सो हम लोगों को पता नहीं चलता है कि उन्होंने कब माल बेचा है, नहीं बेचा है, खरीदा है, ये 3 महीने के बाद चीज़ें बदल जाती है। सो जो भी डेटा अभी हम लोग को देखने को मिल रहा है कि RJ ने कौन-कौन से स्टॉक से एग्जिट लिया है एंड क्या पूरा एग्जिट लिया है या फिर पार्शियल एग्जिट लिया है एंड कौन से स्टॉक वाकई में कंटिन्यू करने के लायक है। सो ऐस-, ऐसी सारी बातें मैं इस वीडियो में यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। जैसे कि मैंने आप लोगों को ही सिखाया है कि कोई बड़े इन्वेस्टर को ब्लाइंडली कॉपी करने की जरूरत नहीं है। RJ ने खुद भी बहुत सारे इंटरव्यूज़ में कहा है कि मुझे भी ब्लाइंडली कॉपी करने की जरूरत यहाँ पे नहीं है, जो RJ खुद बहुत बार यहाँ पे इंटरव्यू में बोलते हैं। बट स्टिल बहुत सारे लोग एज अ शॉर्टकट समझ लेते हैं कि RJ ने अगर इन्वेस्ट किया है तो हम भी इन्वेस्ट करेंगे एंड बाद में वो स्टॉक रॉकेट बनेगा, तो ऐसा नहीं होता है दोस्तों। उनकी अगर हम लोग बात करें, जैसे मैंने कहा रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग है, अ, उनका जो पीरियड ऑफ होल्डिंग है वो एवरेज कम से कम 7 से 8 साल का है। 7 से 8 साल, यस मैं रिपीट करना चाहूँगा, 7 से 8 दिन नहीं, 60 से 8 हफ्ता नहीं, ना महीने नहीं, 60 से 8 साल। आप लोगों को याद है टाइटन उन्होंने जो इन्वेस्ट किया था वो आज भी उनके पोर्टफोलियो में है। सो वो बहुत बड़े इन्वेस्टर है, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर है। सो ये भी चीज़ हम लोग को यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैच करनी पड़ती है। सो चलिए ठीक है, अभी आ जाते हैं दोस्तों कौन-कौन से स्टॉक ऐसे जहाँ से उन्होंने एग्जिट लिया है एंड हम लोगों ने वहाँ पे उन स्टॉक में क्या करना चाहिए। सो एक एक स्टॉक के हिसाब से आगे जाएंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करेंगे लुपिन, लुपिन RJ के पास बहुत ही पुराने समय से है, बट यहाँ पे बताया जा रहा है कि लुपिन में उनकी होल्डिंग अभी नज़र भी नहीं आ रही है। नज़र में नहीं आ रही मतलब आप सभी लोगों को पता है, आप कोई भी हो इंडिविजुअल, अगर वो 1% से ज़्यादा किसी भी कंपनी के शेयर्स खरीदता है तो उसका जो नाम है वो आप लोगों को डिस्प्ले होते हुए देखने को मिलेगा। कोई भी व्यक्ति, आप भी अगर आप चाहो किसी भी कंपनी में 1% से ज़्यादा शेयर्स खरीद के देख लेना, आपका भी नाम डिस्प्ले हो जाएगा। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं RJ का नाम अभी लुपिन के लिस्ट में नज़र यहाँ पे नहीं आ रहा है। एक ज़माने में लुपिन उनके पोर्टफोलियो में ज़बरदस्त हेवी स्टॉक मतलब यहाँ पे हुआ करता था। सो RJ ने यहाँ पे लुपिन से एग्जिट लिया, हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। क्या कंप्लीट लिया है वो बता नहीं सकते, क्योंकि एक परसेंट से नीचे अगर चला जाता है डेटा तो फिर वो नाम दि-, दिखाई नहीं देता है। सो फिलहाल हम लोग मान सकते हैं कि शायद से उन्होंने एग्जिट भी लिया होगा कंप्लीटली। देखा गया तो लुपिन स्टॉक कैसा है, तो ऑलरेडी मैं बता चुका लुपिन में इतना स्ट्रेंथ नज़र नहीं आ रहा है। पिछले पाँच साल से भी अगर आप डेटा देखोगे तो वीकनेस ही हम लोगों को नज़र यहाँ पे आता है एंड परफॉर्मेंस भी वैसा ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था। सो लुपिन भी अगर देखा गया तो इतना कुछ स्ट्रॉन्ग स्टॉक नहीं है एंड मतलब अभी के हिसाब से अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो यहाँ पे RJ ने एग्जिट भी लिया है, फिर भी मैं इतना ही कहना चाहूँगा ये वैसे ही हम लोग को वीक ही स्टॉक वैसे भी तो नज़र यहाँ पे आ रहा था। इसलिए कहता हूँ कंपनी के नंबर्स लगातार यहाँ पे देखना आना चाहिए, उससे हम लोग को पता चल जाता है कि कौन सी कंपनी आने वाले समय में और भी अच्छा कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों एस्कॉर्ट, एस्कॉर्ट तो आप लोगों को पता ही है ट्रैक्टर से रिलेटेड कितना पॉपुलर कंपनी है। बीच में एक बहुत बड़ा डील भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था कुबोटा से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो एस्कॉर्ट की भी अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो RJ ने यहाँ पे एग्जिट लेते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो एस्कॉर्ट भी अगर देखा गया तो पाँच साल का डेटा अगर आप देखोगे तो 121% की रिटर्न मैक्सिमम अगर डेटा देखोगे तो आप लोगों को अच्छा खासा चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा। बट येस कंपनी बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, ये हर किसी को यहाँ पे पता है and company mid cap type की कंपनी है। सो एस्कॉर्ट अगर देखा गया तो रिस्की कंपनी है, इतना ईजी नहीं इस कंपनी में यहाँ पे रहना। बट RJ के हिसाब से बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे इसमें इन्वेस्ट किया। क्या एस्कॉर्ट खराब कंपनी है? तो खराब तो नहीं है यहाँ पे, बट मैं अगेन कहना चाहूँगा ये कंपनी आपको परेशान करेगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि वॉलेटिलिटी गजब की होती है। कभी स्टॉक पंद्रह सौ पे रहेगा, कभी हज़ार पे आएगा, कभी दो हज़ार पे जाएगा, कभी वापस तेरह सौ आएगा, कभी अठारह सौ जाएगा। इस तरीके की वॉलेटिलिटी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। RJ के डेटा के हिसाब से अगर हम, हम लोग अगर यहाँ पे बात करें तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि सात परसेंट से ज़्यादा RJ इसमें होल्ड करते थे, अभी लगभग one point three eight percent के आसपास उनकी होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बहुत ही मैसिव गिरावट हम लोग को यहाँ पे एस्कॉर्ट में RJ ने यहाँ पे की है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। पर क्या एस्कॉर्ट खराब कंपनी है? मुझे तो खराब नहीं लगता है, राइट। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे डेल्टा कॉर्प, ये भी एक ऐसी कंपनी जो कि RJ बहुत ही पुराने समय से यहाँ पे होल्ड कर रहे थे एंड अभी बताया जा रहा है कि 75 लाख से ज़्यादा के शेयर्स, यस मैं लिखना चाहूँगा 75 से भी ज़्यादा लैक्स की मैं बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली रुपीज़ नहीं शेयर्स की मैं बात कर रहा हूँ, उन्होंने यहाँ पे पिछले क्वार्टर में यहाँ पे बेचे हैं, जो भी अभी अपडेटेड डेटा देखने को मिल रहा है उसके हिसाब से। सो डेल्टा कॉर्प भी अगर देखा गया तो यहाँ पे ये भी वॉलेटाइल स्टॉक है, ये खराब नहीं, इनका जो नेचर है वो बहुत ही रिस्की टाइप का बिजनेस ये करते हैं। कैसीनो की अगर हम लोग बात करें, ऑनलाइन गेमिंग की बात करें एंड प्लस अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो डेल्टा कॉर्प में हम लोग को साढ़े बारह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी फ्राइडे के दिन। बताया जा रहा है ये कंपनी अपना जो गेमिंग वाला बिजनेस है उसका यहाँ पे आईपीओ लाने का प्लान करे, समवेयर अराउंड साढ़े पाँच सौ करोड़ के आसपास ये पूंजी जुटाने का प्लान यहाँ पे हो सकता है। इसके चलते हम लोग को ये तेज़ी देखने को यहाँ पे मिला था। बट डेल्टा कॉर्प अगर देखा गया तो यहाँ पे इतना कोई स्ट्रॉन्ग अभी नज़र नहीं आ रहा है, बहुत समय से एक ही दायरे में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये भी आप लोग यहाँ पे ज़रूर नज़र मतलब यहाँ पे देख सकते हो। फिलहाल अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया ठीक ठाक ही परफॉर्मेंस इस कंपनी का यहाँ पे रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों सेल, ये कंपनी मतलब जब वीडियो भी मैंने बनाए थे इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बनाए थे, RJ ने सेल में इन्वेस्ट किया था, तभी मैंने बताया था कि ये तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, सरकारी कंपनी है एंड प्लस कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड भी देखोगे अगर आप तो ये देखिए इस तरीके का ट्रैक रिकॉर्ड देखने को यहाँ पे मिला है। सो RJ ने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया था, मेटल सेक्टर पे वो बहुत ज़्यादा बुलिश थे, वो हमेशा मेटल सेक्टर की बात करते बताते थे कि सीमेंट में इतना अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है, देन मेटल में ऐसा परफॉर्मेंस क्यों नहीं आएगा। सो डेफिनेटली उनकी अपनी अपनी स्टडी यहाँ पे रहती है, बट बीच में बहुत सारे अनसर्टेनिटीज़ रहती है, जैसे कि रशिया वर्सेस यूक्रेन की वजह से आप देख सकते हो समीकरण चीज़ें चेंज हो गई सब कुछ। सो सेल की अगर हम लोग बात करें, सेल में उन्होंने बहुत ही अच्छा खासा इन्वेस्ट किया था, मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए 1.39% उनकी होल्डिंग थी, बीच में होल्डिंग बढ़ाई भी थी उन्होंने 1.76, बाद में 1.09 कर दी, कम कर दी, और अभी तो उनका नाम भी नज़र नहीं आ रहा है। मतलब सेल से भी वो एग्जिट हो चुके हैं, आप चाहो तो ऐसा बोल सकते हो। अभी एक परसेंट से कम है तो हम लोग एग्जैक्ट तो डिटरमाइन नहीं कर सकते, बट सेल से उन्होंने एग्जिट लिया। एंड वैसे भी आ, सेल इतना कुछ स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आता था, आप देख सकते हो वीक ही हम लोग का स्टॉक नज़र यहाँ पे आता था। शायद से कोई बड़ी खबर के चलते उन्होंने इन्वेस्ट किया होगा, शायद से वो अभी खबर यहाँ पे नहीं आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो टाइटन कंपनी, यस टाइटन उनका सबसे बड़ा ऐसा स्टॉक है जो कि RJ को एक पहचान मिली है। टाइटन की अगर हम लोग बात करें तो अच्छा खासा स्टॉक उन्होंने भी यहाँ पे बेचा है, 44 लैक्स के आसपास के शेयर्स उन्होंने यहाँ पे बेचे हैं। बट क्या कंप्लीट एग्जिट लिया? नहीं दोस्तों, आज भी टाइटन 5% से ज़्यादा के स्टेक वो आज भी टाइटन में होल्ड करते हैं। अगर आप इनका पुराने होल्डिंग देखोगे तो आप देख सकते हैं 5.75, 1.30, मतलब अपने नाम के ऊपर, अपने वाइफ के नाम के ऊपर उन्होंने यहाँ पे शेयर्स खरीदे रखे हुए हैं। एंड अगर आप लोग आज भी देखोगे तो आज भी उनकी होल्डिंग हम लोग को 5% से ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिलती है। सो प्लस माइनस वो यहाँ पे करते रहते हैं। बीच में भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे उन्होंने 3.80 तक आया था, फिर 4% तक उनकी होल्डिंग गई थी। सो प्लस माइनस चलते रहते हैं। टैक्सेशन के हिसाब से भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अलग अलग प्लानिंग्स भी यहाँ पे चलती रहती है, बड़े लोगों की आप लोगों को यहाँ पे पता ही है। सो टाइटन अगर देखा गया तो कोई खराब कंपनी नहीं है, एंड अगर ऐसा कुछ होता तो वो कंप्लीटली एग्जिट करते। आज भी उनके पास पाँच परसेंट से ज़्यादा के शेयर्स टाइटन के उन्होंने रखे हुए इतने समय हो जाने के बावजूद। सो टाइटन अगर देखा गया, अभी तक मेरी जितने भी कंपनीज की बात की, कुल मिला के पाँच कंपनीज की बात की है, उसमें अगर कोई डिसेंट स्टॉक है, डिसेंट, तो वो टाइटन ही है। कम मतलब एक बहुत ही कंसिस्टेंसी के साथ आगे बढ़ने वाला। ये देखिए पाँच साल का परफॉर्मेंस, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न एक कंसिस्टेंसी के साथ। बाकी भी अच्छे हैं बट बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी एंड इतनी वॉलेटिलिटी रिटेल इन्वेस्टर झेल पाते हैं या नहीं उसके ऊपर डाउट है। बट टाइटन एक बहुत ही अच्छी कंपनी है। प्लस और भी कुछ ऐसे कंपनी है जहाँ से उन्होंने एग्जिट लिया, जैसे कि वॉकहार्ट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये भी कंपनी है जहाँ पे उन्होंने इन्वेस्ट किया था, वहाँ से भी हम लोगों को उनकी कुछ हिस्सेदारी कम होते हुए देखने को मिली है। Then Aptech limited की बात करें, यहाँ पे भी उन्होंने कुछ हिस्सेदारी यहाँ पे कम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। अगर मैं वॉकहार्ट की बात करूँ तो एक बार इसका भी मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख लेना, उतना कुछ दम नजर नहीं आ रहा है, आप देख सकते हैं ये ट्रेडिंग टाइप के स्टॉक नजर आ रहे हैं यहाँ पे। तो वैसे भी इसमें अगर RJ इन्वेस्ट करे, कोई भी इन्वेस्ट करे, दूर ही रहना ठीक रहेगा। एपटेक की अगर बात करें तो ये भी आप देख सकते हैं इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, ये यहाँ पे कंसिस्टेंसी नहीं है, ऐसा हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। एंड आखिरी स्टॉक टीवी एटीन की अगर हम लोग बात करें, इसमें भी उन्होंने इन्वेस्ट किया था, ये भी कंपनी में इन्वेस्ट क्यों किया था पता नहीं। आप देख सकते हैं यहाँ पे जब से शुरू है तब से सिर्फ और सिर्फ गिरावट ही नज़र यहाँ पे आ रही है। बट इसमें भी आप देख सकते हैं टीवी एटीन की बात करें तो Rakesh Jhunjhunwala पहले ढाई परसेंट की होल्डिंग थी, फिर 2.04 हो गई, फिर सेम थी, फिर कम होके 1.46 हो गया एंड आगे बढ़ते बढ़ते अभी 1.17। सो लगातार उनकी होल्डिंग कम होते हुए देखने को मिले, शायद से आने वाले समय में ये नाम गायब भी हो सकता है। सो, जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी, जितने भी इंपॉर्टेंट स्टॉक्स थे, वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए हैं। वीडियो क्लोज करने से पहले बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, कोई भी बड़े इन्वेस्टर हो, ब्लाइंडली किसी को भी कॉपी यहाँ पे नहीं करना होता है। मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, क्योंकि वो कब एंट्री लेंगे, कब एग्जिट लेंगे, कब अपने स्टॉक्स को एडजस्ट करेंगे, ये आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। हाँ, आप ऐसा बोल सकते हो कि एक्स वाई जेड स्टॉक में अगर उन्होंने इन्वेस्ट किया है तो आप उसको डिटेल में क्या कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो, उसका एनालिसिस कर सकते हो, उसका पोस्टमार्टम कर सकते हो कि ये कंपनी है कैसी, क्यों उन्होंने इन्वेस्ट किया होगा। एंड अगर आपको वाकई में लगा कि हाँ इस कंपनी में दम है, तो फिर आप लोग रिस्क लेके आगे बढ़ सकते हो। बट सिर्फ RJ सर ने यहाँ पे इन्वेस्ट किया है तो मैं भी करूँगा, तो ये एक बहुत ही गलत फॉर्मूला है। इतना शॉर्टकट अगर इतना आसान होता स्टॉक मार्केट, तो कोई मतलब बोलते हैं ना, कोई इंडस्ट्री होती नहीं, म्यूचुअल फंड होता नहीं, बड़े स्टॉक्स जो बड़े इन्वेस्टर खरीद रहे हैं हम भी कॉपी कर लेते हैं, हम भी कमा लेते हैं, इतना सिंपल तो होता है नहीं। प्लस आप लोगों को पता है हेजिंग जैसी चीज़ें भी यहाँ पे चलती रहती है, सो हमें पता नहीं चलता कि एग्जैक्टली वो यहाँ पे क्या स्ट्रेटेजी यहाँ पे अपना रहे हैं। बट जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली। ओवरऑल कंक्लूजन में मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों कि यहाँ पे खुद की स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट होती है, आपने किसी को भी कॉपी नहीं करना है। मैं भी मेरे वीडियोस की बात करता हूँ, बहुत बार बताता हूँ, बिल्कुल भी मैं जो स्टॉक्स आपको बताता हूँ वो स्टडी करने के लिए देता हूँ, किसी भी चीज़ को कॉपी नहीं करना है। अगर आप कॉपी करोगे तो सीख नहीं पाओगे। एंड अगर आपको सिर्फ रिटर्न चाहिए तो म्यूचुअल फंड के साथ जाओ, इतना मतलब बोलते हैं ना टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। म्यूचुअल फंड आपका पैसा अच्छी तरीके से संभालेगा, ग्रो करेगा, बड़े-बड़े अच्छे खासे स्टॉक्स में असेट एलोकेशन आप लोगों को वहाँ पे मिल जाएगा। बट अगर आपको खुद से सीखना है इक्विटी, तो फिर आप लोगों को खुद से ही डिसीजन लेने पड़ेंगे, राइट। अब बाकी चीज़ों को सपोर्टिव वे में यहाँ पे ले सकते हो। सो RJ ने कौन-कौन से स्टॉक में एग्जिट लिया है वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, किसी भी चीज़ को ब्लाइंडली कॉपी करने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि इसके पहले भी RJ ने ऐसे ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट किया जहाँ पे उनको करोड़ों का नुकसान यहाँ पे हो चुका है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।